So hello friends, good evening. तो कैसे हैं आप सब? जैसे कि आप सबको पता ही है कि मैं गई थी मामा घर, वहाँ पर कीर्तन मेला था, तो उसी वक्त मैंने ये वीडियो बनाया था, बट कुछ प्रॉब्लम की वजह से मैं इसे अपलोड नहीं कर पा रही थी, तो इसे मैं आज फाइनली अपलोड कर रही हूँ। तो हम लोग सब जा रहे हैं एक जगह घूमने। वैसे मैं मामा घर में पली बड़ी हूँ तो मेरे लिए ये जगह उतना ख़ास नहीं है क्योंकि मैं बचपन से इसे देखती आ रही हूँ, बट जो पहली बार देखेंगे उनके लिए ये बहुत ख़ास है और ये ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखिएगा और इसका पूरा मज़ा लीजिएगा। और यह सा ये जहाँ हम लोग जा रहे हैं घूमने वहाँ पर बहुत सारे बड़े-बड़े मतलब पत्थर है और इसकी बहुत सारी कहानियाँ मैं बचपन से सुनती आ रही हूँ, तो मुझे नहीं पता कि ये कहानी है या फिर सचमुच का ये सब हुआ था। तो मैं जितना जानती हूँ आप सबसे शेयर करूँगी, सारा कुछ डिटेल में बताऊँगी कि इन सारे पत्थरों को लेकर क्या-क्या बातें लोग करते हैं, क्या-क्या कहानी इससे जुड़ी हुई है, तो मैं सारा कुछ आप सबसे शेयर करूँगी। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, साथ ही कमेंट कर बताइएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करती हूँ।
ले चाप। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं तो चढ़ नहीं सकती, पप्पू चढ़ रहा है क्योंकि मैं साड़ी पहन के हूँ, इसीलिए डर लग रहा है मुझे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, पप्पू चढ़ गया है पत्थरों के ऊपर, बड़े-बड़े पत्थर हैं और साथ में है मेरा मामा, तो दोनों चढ़ गए हैं। और अभी इन पत्थरों को लेकर पप्पू कुछ करने वाला है मैजिक, तो प्लीज़ देखिए।
तो फ्रेंड्स ये जो पत्थर है देखिए ढोल की तरह बजता है, ये देखिए इसका साउंड। और देखिए ये है पत्थर का आवाज और ये देखिए ये है ढोल का आवाज।
तो फ्रेंड्स देखा आप लोगों ने और शायद सुन भी लिया कि कैसे एक पत्थर ढोल की आवाज़ निकालता है और दूसरे तरफ असली पत्थर की आवाज़ निकलती है दूसरे पत्थर पर। तो यही मैजिक है इन पत्थरों का। और, और भी बहुत सारी बातें हैं जो अभी मैं वीडियो के साथ-साथ आप सबको शेयर करूंगी आप सबके साथ, तो वीडियो पर बने रहिए।
बाजा बाजा वो जो बाजी। तो फ्रेंड्स चलिए अब चलते हैं दूसरे तरफ। उधर एक पत्थर है जो हिलता है मगर गिरता नहीं है, तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आप सबको।
तो फ्रेंड्स वो जो आप सामने देख पा रहे हैं उधर ही हम लोग जा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आप सबको।
तो फ्रेंड्स इधर रास्ता नहीं है, जा रहा है पप्पू, उधर से वीडियो बना कर ला देगा।
तो ये रहा फ्रेंड्स वो पत्थर जिसके बारे में मैं अभी बात कर रही थी। और हम लोग देखिए नीचे खड़े हैं और अभी चढ़ने वाले हैं ऊपर पत्थर के ऊपर पप्पू और मेरा छोटा मामा और मेरे हस्बैंड जी। तो चलिए देखते हैं चढ़ पाते हैं कि नहीं। अधिकतर लोग तो चढ़ नहीं पाते हैं, तो देखते हैं ये लोग चढ़ने में कामयाब होते हैं कि नहीं और आप लोग को मैं दिखा पाती हूँ या फिर नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड्स फाइनली हस्बैंड जी पहुँच चुके हैं, बट मामा और पप्पू नहीं चढ़ पाए। और देखिए अभी हस्बैंड जी पत्थर को हिला रहे हैं, बट ये हिल रहा है लेकिन आप लोग को कैमरे के उस तरफ नहीं दिख पा रहे हैं आप लोग शायद, बट हम लोग देख रहे हैं। और अगर ज़्यादा लोग चढ़ पाते हैं तो ज़्यादा दिखाई देता है कि हाँ पत्थर हिल रहा है, बट अभी उतना मालूम नहीं हो रहा है कि हिल रहा है कि नहीं हिल रहा है। बट ये हिलता है लेकिन कोई आज तक गिरा नहीं पाया है। तो फ्रेंड्स ये जो आप बड़ा वाला पत्थर देख रहे हैं इसे कहते हैं लोग कि ये ना आदिवासी लोगों का टोकरी है, बड़ा सा टोकरी जिसे हम लोग बंगाली में डाला कहते हैं। और ये सारे पत्थर जो है कभी मनुष्य हुआ करते थे, मानव, लेकिन कुछ ऐसा घटना घटी है जिससे ये सारे के सारे मनुष्य पत्थर के रूप में बदल गए हैं। पता नहीं अब घटना क्या घटी है और वो सच थी या फिर झूठ है, पता नहीं, बस हम लोग सुनते आ रहे हैं और यही आप सबसे शेयर की है आज मैंने। तो चलिए हस्बैंड जी ने तो दिखा दिया पत्थर को हिलाकर, अब वो सोच रहे हैं कि नीचे कैसे उतरे, क्योंकि चढ़ते वक्त तो चढ़ गए हैं किसी तरह, अब देखिए कैसे रास्ता ढूंढ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे नीचे नीचे उतरते हैं।
এই ঝাঁপ দিলে তুমি মিক্স করবে না কি?
না ছেড়ে দাও ছেড়ে দাও সঞ্জীব নাম
জুতা পরা আছে দেখবো। দেখি দেখি পাপু ছাড়। হ্যাঁ দেখো এমনি হ্যাঁ আরে রে রে ঝাঁপ দিতে সুবিধা হয়েছে দেখুন।
अरे ठीक से।
দেখো ফের একটু মিক্স করো না, পেছন দিকে তুমি হিলিয়ে দিছে।
<laughs>
না না।
हाँ।
तो चलिए फ्रेंड्स, फाइनली मामा भी किसी तरह से उतर ही गए। बहुत ही मतलब डर भी लग रहा था और हम लोग को ये पता ही नहीं था कि मामा और हस्बैंड जी ऐसे उतर रहे हैं, ये लोग इतना दूर चढ़ गए थे, क्योंकि हम लोग तो नीचे थे। जब मैं वीडियो देख रही थी, एडिटिंग कर रही थी, तब मुझे पता चला।
हम लोग घूम लिए और आप लोगों को भी दिखा दिए। तो चलिए अब हम लोग जा रहे हैं घर। ये देखिए रास्ता बहुत ही डेंजर डेंजर है और साड़ी पहन के हूँ तो ज़्यादा ही डेंजर है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, रास्ता इतना डेंजर कि मेरा सैंडल ही टूट गया नीचे उतरते उतरते। तो मैं इसे यही छोड़ के जा रही हूँ, बहुत ही बुरा फील कर रही हूँ। तो चलिए चलते हैं, क्या कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स इतना डेंजर रास्ता है, मेरा चप्पल भी टूट गया, आप लोग देख ही लिए होंगे। चलते चलते नीचे जा रही थी, ढालू तरफ था और बस टूट गया। तो चलिए अब देखिए खाली पैर जा रही हूँ। अब देखते हैं अगर दुकान मिलेगा तो खरीदेंगे या फिर घर में खरीदेंगे जाकर। तो चलिए चलते हैं।
तो ये देखिए बाबू कैसे अपने पैंट को पकड़ के चल रहा है, क्योंकि शायद उसका पैंट गिर रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ब्लॉग आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा सारा कुछ देखकर जानकर। तो अभी मैं वीडियो को यहीं पर एंड कर देती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स मेरा इंस्टाग्राम आईडी है rumpa sen nine double zero three, तो अगर आपने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो आप मेरे आईडी पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, स्टे होम स्टे सेफ।